दोस्तों दीपक chahar को कर दिया गया है एशिया कप से बाहर, उनके जगह किसी दूसरे खिलाड़ी को टीम में शामिल कर लिया गया है। जब ये बात दीपक chahar को पता चली तो वो काफी ज्यादा नाराज हुए और बीसीसीआई से एक ऐसी बात कह दी जिसे सुनकर आप लोग हैरान हो जाएंगे। दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं विस्तार से तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दें। चलिए हम विस्तार से बताते हैं। दोस्तों 28 तारीख से एशिया कप का आगाज हो रहा है और जो भारत का पहला मुकाबला खेला जाएगा वो 28 अगस्त को खेला जाएगा और 28 तारीख को भारत का जिससे सामना है उस देश का नाम पाकिस्तान है। दोस्तों ये इंडिया का सबसे हाई वोल्टेज मुकाबला होने वाला है क्योंकि इंडिया का जो पाकिस्तान से मुकाबला होता है वो सालों में एक बार होता है। दोस्तों इस एशिया कप में एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। एशिया कप में शामिल हुए दीपक chahar को टीम से बाहर कर दिया गया है। दीपक chahar को बाहर करने का कारण बताया गया है उनकी चोट को। बीसीसीआई ने कहा कि दीपक chahar Zimbabwe के खिलाफ हो रहे मैच में चोटिल हो गए थे, जिसके बाद बीसीसीआई बिना रिस्क लेते हुए दीपक chahar को बाहर कर दिया। उनकी जगह दूसरे खिलाड़ी को टीम में शामिल कर लिया गया है। दोस्तों बताया जा रहा है जिस खिलाड़ी को एशिया कप में शामिल किया गया है वो खिलाड़ी कुलदीप सेन है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कुलदीप सेन ने आईपीएल में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था, जिसके बाद उन्हें टीम में मौका दिया गया है। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दीपक chahar को स्टैंड बाई में रखा गया था, तो अब उनकी जगह कुलदीप सेन को स्टैंड बाई में रख दिया गया है। अगर मेन खिलाड़ियों में से कोई भी एक खिलाड़ी बाहर होता है तो इनको टीम में शामिल कर लिया जाएगा। दोस्तों दीपक chahar अपने इस चोट से काफी ज्यादा नाराज हैं।